आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC maker परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। railway में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC maker लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से railway ALP तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दें।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC maker ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे से परिवार SSC maker पर। तो जल्दी से बताइए कैसे हैं आप सब लोग? सारे के सारे बच्चे कमेंट करेंगे कैसे हैं। मैं देख पा रहा हूं मेरे साथ देवेंद्र जुड़ चुके हैं, विकास जुड़ चुके हैं, कृष्ण कुमार जुड़ चुके हैं, तन्नू जुड़ चुकी हैं, विकास पटेल, नित्या राधे। तो सभी को गुड आफ्टरनून, सभी को राधे राधे, सभी को जय श्री राम भाई। तो जल्दी से बता दीजिए कैसे हैं आप सब लोग। देवेंद्र कुमार फौजी बैच बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा। चलो तो सभी बच्चे कह रहे हैं कि हम सही हैं सर, मस्त हैं, तंदुरुस्त हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। तो आज की क्लास स्टार्ट की जाए फिर। ट्विंकल चौधरी नई स्टूडेंट है, स्वागत है SSC maker के प्लेटफॉर्म पर। प्रियंका राव, मैं भी बहुत मस्त हूं। तो चलो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। RPF Constable का एग्जाम हो या सब इंस्पेक्टर का एग्जाम हो या फिर एएलपी, टेक्नीशियन, एनटीपीसी या ग्रुप डी, ये क्लास आपकी तमाम उन एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है जिसमें साइंस लिखा रहता है। तो साइंस जहां कहीं भी पूछी जाएगी उन सभी एग्जामों के लिए आपका ये क्लास इंपॉर्टेंट है। आज से पहले हमने 27 प्रैक्टिस सेट किए हैं, आज हमारा 28 जो क्रम का या नंबर का जो प्रैक्टिस सेट है वो है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक दो जानकारी दे देता हूं कि हमारी SSC maker की ऐप पर RPF Constable के लिए और सब इंस्पेक्टर के लिए हमने पायलट बैच स्टार्ट किया है, सॉरी टारगेट बैच स्टार्ट किया है, जिसकी फीस मात्र कितनी है तो याद रखना उसकी फीस है आपकी दो सौ निन्यानवे रुपया। और आरआरबी, एएलपी और टेक्नीशियन के लिए पायलट बैच है, साढ़े तीन सौ रुपया फीस है। सीजीएल के लिए संकल्प बैच है और आर्मी अग्निवीर के लिए स्पेशल बैच है। तो जो भी बच्चा जिस एग्जाम की तैयारी करना चाहता है, तो जो भी बच्चा जिस एग्जाम की तैयारी कर रहा है वो उस बैच में एनरोल करे, अपनी तैयारी को बेहतर करे। तो देखते हैं दोस्तों आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्या है।
ये रहा दोस्तों आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन। बहुत इत्मीनान से आपको पढ़ना है, चीजों को एनालिसिस करना है, फिर उसके बाद आंसर देना, कोई जल्दी नहीं है। साइंस की आज आपकी 27 सीरीज हो चुके हैं, आज आपकी 28वीं सीरीज है। बहुत जल्द मैं आपकी एक और बड़ी अनाउंसमेंट करने वाला हूं कि 2-3 दिन के अंदर आपको क्लासों का एक और नया पैटर्न मिलेगा जिसमें आपको पूरा थ्योरी पढ़ाऊंगा, उसके बाद प्रैक्टिस करवाऊंगा। तो आपको चीजें इत्मीनान से पूरी की पूरी सही तरीके से करनी है। मैं देख पा रहा हूं कि बच्चे आंसर करने लगे हैं कि इस पेड़ की छाल मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है। पहला ऑप्शन है दालचीनी, दूसरा है लौंग, तीसरा नीम और चौथा ताड़। लवंग नहीं है ये, आपका क्या आएगा, लौंग कर लीजिए। लवंग की जगह क्या कर लीजिए, लौंग कर लीजिए। अब बता दीजिए सही आंसर क्या है। ज्यादातर बच्चों ने सही आंसर दिया है, इसी कारण से मेरे चेहरे पर सबसे पहले ही स्माइल आई कि मुझे लग रहा है कि SSC maker के जो बच्चे हैं वो परचम फहराएंगे अब की बार आरपीएफ में, और जिस दिन एग्जाम देकर आएंगे तो उस दिन कहेंगे सर आपका पढ़ाया हुआ एक एक क्वेश्चन पेपर में छपा था। तो देखो किस पेड़ की छाल मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है, तो याद रखना दालचीनी। किसका प्रयोग की जाती है? दालचीनी का जो प्रयोग है ना वो किसके रूप में किया जाता है, मसाले के रूप में किया जाता है। आपको बता देता हूं कि ये पौधा आपका दक्षिण भारत में पाया जाता है। कहां पर पाया जाता है? दक्षिण भारत में ये पौधा पाया जाता है। दक्षिण भारत में ये पौधा पाया जाता है, आपको याद रखना पौधा पाया जाता है जो आपका एक मसाले के रूप में काम करता है। याद रखना ये सब्जियों में या इसका प्रयोग सब्जियों में मसाले के रूप में किया जाता है, मसाले के रूप में किया जाता है। चलो सर ये बात तो हमें याद रह गई कि जो दालचीनी है ये दक्षिण भारत में पाया जाता है, इसका प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए सर क्या है, मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि क्या है? भाई मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि का क्या नाम है? पहला है अंतः प्रकोष्ठीय प्रकोष्ठिका, दूसरा है प्रेगंडिका, दूसरा है प्रेंडिका, तीसरा है अरु अस्थि और चौथा है अंतर्जीविका या अंतर्जंगिका, अंतर्जंगिका। ऑप्शन में इंग्लिश में देख लेना, थोड़ा सा मुश्किल वर्ड है हिंदी के प्रोनाउंस में। पहला है इंट्रासेल्यूलर, दूसरा है ह्यूमेरस, तीसरा फीमर बोन और चौथा है इनर थाई। बताइए रिजवाना बिल्कुल सही कह रही हैं। चलो, the longest bone in the human body, ज्यादातर बच्चों ने सही आंसर दिया है, लेकिन आपको एक बात बता देता हूं, इस क्वेश्चन के साथ आपको कम से कम पांच छह जानकारी और होनी चाहिए। सर सबसे लंबी जो अस्थि होती है ना, या सबसे बड़ी जो अस्थि होती है उसका क्या नाम है? तो याद रखना फीमर होती है। अब आपको अपनी कॉपी में हेडिंग डालना है स्केलेटल सिस्टम। कॉपी में हेडिंग डालिए आप स्केलेटल सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम कंकाल तंत्र। उससे संबंधित मैं आपको दो तीन बातें बताऊंगा स्केलेटल सिस्टम से। वैसे तो मैं दस बारह बातें बताऊंगा, लेकिन आपको दो तीन नई बातें बताऊंगा जो आपके दिमाग में क्लिक करेंगे। स्केलेटल सिस्टम क्या होता है, आपको एक बात बस याद रखनी है, छोटी सी मेरी बात है। बायोलॉजी में जहां कहीं भी आपको सिस्टम वर्ड दिखे, इसका मतलब होता है ग्रुप ऑफ ऑर्गन। इसका मतलब क्या होता है? Group of organ. चलो सर आज के बाद कोई पूछ लेगा ना कि बायोलॉजी में सिस्टम वर्ड का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ ऑर्गन। कुछ बच्चे डिमांड करेंगे सर इसे हिंदी में क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है कंकाल तंत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंकाल तंत्र। तो अब देखो, ऐसे अंगों का समूह जो आपका कंकाल बनाने का काम करे, आपकी बॉडी को स्ट्रक्चर देने का काम करे, शेप देने का काम करे, उसे क्या कहा जाता है? कंकाल तंत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंकाल तंत्र। तो सबसे पहला कि कंकाल तंत्र क्या होता है, तो it gives, it gives shape and structure of our body. ये क्या करता है, हमें, हमें क्या देने का काम करता है, तो याद रखना ये हमें, ये हमें शेप एंड स्ट्रक्चर देने का काम करता है। चलो सर ये बात तो हमें याद हो गई, ये हमें आकार एवं आकृति देने का काम करता है, आकार एवं आकृति देने का काम करता है। नेक्स्ट देखो, आपसे कोई पूछे कि जो हड्डियां होती हैं इनका हमारे शरीर में क्या काम होता है, आपको पता है कि हमारा जो ब्लड है, ब्लड की अगर बात की जाए, रक्त की बात की जाए, तो रक्त की अगर बात की जाए तो ये कहां पर बनता है सर? बोन मैरो में बनता है। तो सर ये बोन मैरो कहां पर पाई जाती है, तो याद रखना, तो ये बोन मैरो पाई आपकी जो हड्डियों के अंदर जो बीच में खोखला स्पेस होता है ना, वहां पर बोन मैरो पाई जाती है। मान के चलो ये कोई हड्डी है, तो इस हड्डी के अंदर जो खोखला स्पेस है ना, तो वहीं पर आपका बोन मैरो होती है, उसी में आपका ब्लड बनता है। तो आपको याद रखना कि ब्लड को बनने के लिए जो प्लेस प्रोवाइड किया जाता है वो किसके द्वारा करवाया जाता है? हड्डियों के द्वारा किया जाता है। तीसरा आपसे पूछा जाए कि हड्डियां किस काम में आती हैं, तो आपने एक वर्ड सुना होगा फोसिल्स। फोसिल्स का मतलब होता है जीवाश्म, और जो जीवाश्म होते हैं उनकी आयु का पता, हिंदी में लिख देता हूं, जीवाश्म की आयु का पता, जीवाश्म की आयु का पता किससे लगाया जाता है? तो याद रखना हड्डियों से लगाया जाता है। किससे लगाया जाता है? हड्डियों से लगाया जाता है। जीवाश्म की आयु का जो पता है ना वो किससे लगाया जाता है? हड्डियों से पता लगाया जाता है। रीढ़ की हड्डी से तो यहां तक किसी भी जीवाश्म के दिनों की भी बात की जा सकती है कि ये जीवाश्म 50 साल 13 दिन पुराना है। तो आपसे पूछा जाए कि हड्डियां हमें किसके बारे में जानकारी देती हैं, तो जीवाश्म की आयु का पता किससे लगाया जाता है? हड्डियों से लगाया जाता है। एक लास्ट पॉइंट और याद रख लेना, और ये मैं उम्मीद करता हूं कि सारे के सारे स्टूडेंट बताएंगे। आपसे पूछा जाए कि बताइए मानव शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी है, तो मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? सर 206 होती हैं। अगर मांसपेशियों की बात की जाए तो मांसपेशी कितनी होती है मानव शरीर में, तो याद रखना मांसपेशियों की जो संख्या होती है ना वो होती है सर छह सौ उनतालीस। कितनी होती है? छह सौ उनतालीस। सर इन बातों में तो मजा नहीं आता, ये तो सिंपल सी बात है, दुनिया बताती है बात। तो मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूं और वो क्वेश्चन ये है कि बताइए मानव शरीर के अंदर जॉइंट्स की संख्या कितनी है? भाई ये तो दुनिया पूछती है, फिर SSC maker के प्ले, प्लेटफॉर्म को हम क्यों चूज करें? अगर यही बातें सीखनी है तो हम क्यों टाइम खराब करें यहां पर? तो बताइए शाबाश, जॉइंट्स कितने प्रकार के होते हैं? सो चलो दोनों क्वेश्चन बता दो, अब बोल दिया तो मैंने। जॉइंट्स कितने प्रकार के होते हैं और मानव शरीर में कुल कितने जॉइंट्स होते हैं? अब बताओ। अब की बार मैं कमेंट देखूंगा और फिर उसके बाद लास्ट में कमेंट देखूंगा। थोड़ा सा आज स्क्रीन आपकी नीचे है, इस कारण से बार बार मुझे आगे जाना पड़ता है। तो आप बताइए शाबाश, जॉइंट्स की संख्या कितनी है? कैंपोरेसर वॉइस आ रही है, हो सकता है आपके नेटवर्क में दिक्कत हो कोई। स्टूडेंट अगर मेरी तरफ से सारी की सारी चीजें सही हैं, अगर थोड़ा सा भी एरर होता तो मैं आपको बता देता। बताओ, तो आपसे कोई पूछे कि जॉइंट्स की संख्या कितनी है, तो जॉइंट्स की संख्या कितनी होती है? 340। कितनी होती है? 340 होती है। और आपसे पूछे कि कितने प्रकार के जॉइंट्स होते हैं, तो याद रखना तीन प्रकार के जॉइंट्स होते हैं। कितने प्रकार के जॉइंट्स होते हैं? तीन प्रकार के जो जॉइंट्स होते हैं। एक तो होते हैं मूवेबल, एक तो होते हैं मूवेबल, एक होते हैं आपके स्लाइटली मूवेबल, और एक होते हैं, एक तो इमूवेबल होते हैं जिन्हें अचल कहा जाता है। चलो हिंदी में लिख देता हूं मैं। तीन प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं अचल संधि, अचल संधि, बस ये नाम याद रख लेना बस आज आप। इमूवेबल होते हैं भाई, कौन से होते हैं? इमूवेबल। एक होते हैं आपके slightly movable, slightly movable, slightly movable, और एक होते हैं फ्री, movable, free movable joints. ये तीन प्रकार के होते हैं। एक तो अचल संधि होती है, एक आपकी चल संधि होती है और एक होती है थोड़ी चल संधि या कम अचल संधि, कम चल संधि होती है। तो तीन प्रकार की संधि होती है, तीनों के तीनों को कॉपी में नोट करना है। उसके बाद हम बताऊंगा कि इनका प्रयोग कहां पर होता है। आपने एक नाम सुना होगा, थोड़ा सा बता देता हूं आपको। आपने एक नाम सुना होगा गठिया रोग, आर्थराइटिस रोग का नाम सुना होगा। वो गठिया रोग क्या आपके प्रत्येक प्रकार के जोड़ों में होता है? तो आप कहोगे सर वो जोड़ों में होता है, लेकिन हमें ये नहीं पता कौन से जोड़ों में होता है। तो याद रखना वो किस में होता है, फ्री मूवेबल जॉइंट्स में होता है। जब मैं थ्योरी पढ़ाऊंगा तो आपसे इन बातों की चर्चा करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखूं, सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? ये आपको बताना है क्वेश्चन। सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? पहला ऑप्शन है कबूतर, दूसरा तोता, दूसरा तीसरा ऑप्शन है गुंजन पक्षी और चौथा ऑप्शन है घरेलू गोरिया। सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो देखो सबसे छोटा पक्षी कौन सा है, याद रखना गुंजन पक्षी। कौन सा है? गुंजन पक्षी है। इसी को क्या कहते हैं? तो याद रखना सबसे छोटा पक्षी, सबसे छोटा पक्षी होता है या स्मॉलेस्ट बर्ड की अगर बात की जाए तो वो कौन सा है? हमिंग बर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? हमिंग बर्ड। क्या कहते हैं? हमिंग बर्ड कहते हैं। सबसे छोटा जो पक्षी है ना वो कौन सा है? हमिंग बर्ड। सबसे छोटा पक्षी है हमिंग बर्ड। आपसे कोई पूछे कि इसी को किस नाम से जाना जाता है? गुंजन पक्षी के नाम से जाना जाता है। गुंजन पक्षी का ना, के नाम से जाना जाता है। आपने एक गाड़ी देखी होगी स्विफ्ट गाड़ी, तो इसी को क्या कहा जाता है? स्विफ्ट ऑफ जापान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्विफ्ट ऑफ जापान कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? Swift of Japan. जो स्विफ्ट गाड़ी थी ना उसका नाम इसी पक्षी के नाम पर लिया था। सर इसकी विशेषता क्या है? तो याद रखना ये आगे और पीछे, आगे और पीछे दोनों तरफ उड़ सकता है। आगे और पीछे दोनों तरफ उड़ सकता है। इसका मतलब ये नहीं इसके रिवर्स गियर लगा है कि तुरंत पीछे भाग जाएगा और तुरंत आगे भाग जाएगा। तो आपसे कोई पूछे आगे और पीछे उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? हमिंग बर्ड या कौन सा है? गुंजन पक्षी है। कौन सा है? गुंजन पक्षी। अब आपको पक्षियों से संबंधित मैं आपको जानकारी दे देता हूं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि पक्षियों का अध्ययन, पक्षियों का अध्ययन किसे कहा जाता, पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? पहला क्वेश्चन है पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो याद रखना पक्षियों का जो अध्ययन होता है ना वो ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। पक्षियों का जो अध्ययन होता है ना वो क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। दूसरा क्वेश्चन, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे लंबी दूरी तय करने वाला, सबसे लंबी दूरी तय करने वाला पक्षी कौन सा है? सबसे लंबी दूरी तय करने वाला पक्षी, सबसे लंबी दूरी तय करने वाला पक्षी कौन सा है? तो आपको बताना है कि सबसे लंबी दूरी तय करने वाला पक्षी कौन सा है, करने वाला पक्षी। तो याद रखना उसका नाम है आर्कटिक, आर्कटिक टर्न। क्या नाम है? Arctic tern. कितनी किलोमीटर की दूरी तय करता है? छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी तय करता है। कितने किलोमीटर की दूरी तय करता है? छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी तय करता है। और कहां से कहां तक उड़ता है? आर्कटिक से लेकर अंटार्कटिका तक। अंटार्कटिका कहां तक उड़ता है? अंटार्कटिका तक उड़ता है। आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि पक्षियों, पक्षियों में उड़ने वाली हड्डी किसे कहा जाता है? उड़ने वाली हड्डी, उड़ने वाली हड्डी किसे माना जाता है? या आपसे कहे कि फ्लाइंग बोन, उड़ने वाली हड्डी किसे कहा जाता है? तो याद रखना पन्यूमेटिक्स को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? पन्यूमेटिक्स। पक्षियों में जो उड़ने वाली हड्डी है उसे क्या कहा जाता है? पन्यूमेटिक्स कहा जाता है। आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि, आपसे क्वेश्चन पूछे कि धरती पर, धरती पर आने वाला, आने वाला पहला पक्षी कौन सा था? पहला पक्षी कौन सा था? तो याद रखना धरती पर आने वाला पहला पक्षी था आर्कियो पटेरिस, आर्कियो पटेरिस। और ये वो पक्षी था जिसके मुंह में दांत थे। क्या थे? मुंह में दांत थे। तो धरतियों में, धरती पर आने वाला पहला पक्षी कौन सा था? आर्कियोपटेरिस था। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि पक्षियों को, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? उड़ने से रोकने की प्रक्रिया, पक्षियों को उड़ने से रोकने वाली प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो याद रखना उसे कहा जाता है ब्रेलिंग। क्या कहा जाता है? ब्रेलिंग कहा जाता है। पक्षियों को उड़ने से रोकने की, की जो प्रक्रिया होती है, रोकने में जो आपकी बाधा बनती है उसे क्या कहा जाता है? ब्रेलिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्रेलिंग कहा जाता है। तो आपको याद रखना है कि पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? आपकी ब्रेलिंग कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्वेत फुसफुस रोग पाया जाता है? पहला है कागज उद्योग में, दूसरा सीमेंट उद्योग के कर्मचारियों में, कपास उद्योग के कर्मचारियों में या पीड़कनाशक उद्योग के कर्मचारियों में। आपको जल्दी से बताना है कि जो श्वेत फुसफुस रोग है वो किस में पाया जाता है? श्वेत फुसफुस रोग किस में पाया जाता है? जल्दी से बताइए, कमेंट कीजिए शाबाश। श्वेत फुसफुस रोग किसके अंदर पाया जाता है? तो देखो श्वेत फुसफुस रोग की अगर बात की जाए तो वो किस में पाया जाता है? तो याद रखना वो पाया जाता है कपास उद्योग के कर्मचारियों में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? कपास उद्योग के कर्मचारियों में पाया जाता है। बिल्कुल सही ऑप्शन है, ज्यादातर बच्चे सही आंसर करें कि श्वेत जो फुसफुस रोग है वो किस में पाया जाता है? कपास उद्योग के जो कर्मचारी है ना उनमें पाया जाता है। आपसे कोई पूछे कि कपास से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए, पहला क्वेश्चन याद रखना कपास से संबंधित। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि इस कपास को क्या कहा जाता है, तो याद रखना सफेद सोना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कपास को सफेद सोना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सफेद सोना। लेकिन हैशटैग लगा के लिख देना इसके नीचे। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सफेद सोना, सफेद सोना किस धातु को कहा जाता है? अगर मेटल की बात की जाए ना तो सफेद सोना कहा जाता है प्लेटिनम को। किसे कहा जाता है? प्लेटिनम को। सफेद सोना किसे कहा जाता है? प्लेटिनम को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? प्लेटिनम को कहा जाता है। आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि कपास जो होती है उसके जो रेशे होते हैं, कपास की अगर बात की जाए तो कपास की कितनी किस्में होती हैं, तो याद रखना दो किस्में होती हैं। एक अमेरिकन कपास होती है और एक आपकी देसी कपास होती है। कितनी होती है? एक तो अमेरिकन कपास है और दूसरी कौन सी है? देसी कपास होती है। अमेरिकन जो कपास होती है ना, इसके जो रेशे होते हैं वो क्या होते हैं? लंबे होते हैं। इसके जो रेशे होते हैं वो क्या होते हैं? लंबे होते हैं। अमेरिकन कपास के जो रेशे होते हैं वो लंबे होते हैं। आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान की अगर बात की जाए तो ये कहां पर है? तो याद रखना ये नागपुर में है। कहां पर है? नागपुर में। केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान कहां पर है? नागपुर में। ऑप्शन सी क्या रहेगा? सही रहेगा। तो किस किस बच्चों को क्लास पसंद आई जल्दी से एक बार थम्स अप कीजिए शाबाश। फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे, किन किन बच्चों को मजा आ रहा है क्लास पढ़ते हुए।
जल्दी से थम्स अप कीजिए कि क्लास में मजा किन किन बच्चों को आ रहा है। सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तब तक हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयोडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? पहला है ज्वररोधी, दूसरा है पीड़ाहारी, तीसरा पुतिरोधी और चौथा है संज्ञाहारी। पहला है इन्फ्लेमेटरी, इन्फ्लेमेटरी, दूसरा है एनाल्जेसिक, तीसरा है एंटीसेप्टिक और चौथा है एनेस्थेटिक। बताइए शाबाश, जो आयोडोफॉर्म होती है इसका प्रयोग किस रूप में किया जाता है? चलो तो सारे बच्चे कह रहे हैं सर एंजॉय आ रहा है क्लास में। चलो लास्ट में आपको इसी बात पे एक शायरी सुनाऊंगा, आपको मोटिवेट करूंगा, क्योंकि एसएससी जीडी का रिजल्ट आया, कुछ कुछ बच्चे ऐसे हैं जो निराश हो गए होंगे, थोड़ी सी मेहनत कम की होगी, तो लास्ट में आपको कुछ बातें बताऊंगा जिंदगी की, आप याद रखना। आयोडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो देखो सर, आयोडोफॉर्म का प्रयोग आपने एक बात देखी होगी, आयोडीन देखी होगी, आयोडीन, आयोडेक्स, आयोडेक्स, तो इनका प्रयोग किस फॉर्म में किया जाता है? तो याद रखना एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। ऑप्शन सी सही रहेगा। कौन सा ऑप्शन रहेगा? ऑप्शन सी सही रहेगा आपका, एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। अब आप एक चीज देखो, जो पैरासीटामोल होती है ना, पैरासीटामोल सर इसका प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? पैरासीटामोल का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? पैरासीटामोल का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? तो पैरासीटामोल का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? तो जो आपकी ज्वररोधी टैबलेट होती हैं, ज्वररोधी, ज्वररोधी जो टैबलेट होती हैं, पैरासीटामोल कैसी टैबलेट है? ज्वररोधी है। कैसी है भाई? ज्वररोधी है। तो कैसी टैबलेट है? ज्वररोधी। सर एनेस्थेटिक तो होता है बेहोशी, इंग्लिश हिंदी के थोड़े से वर्ड हार्ड हैं साइंस में, तो एनेस्थेटिक का मतलब होता है सर बेहोश करना किसी को। और आपको पता है अगर किसी को बेहोश करना है तो हम तो नाइट्रस ऑक्साइड का प्रयोग भी करते हैं। किसी व्यक्ति को अचेत अवस्था में ले जाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? नाइट्रस ऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। तो इन वर्डों का आपको ये पता होना चाहिए मीनिंग क्या है, आंसर तो अपने आप आ जाएगा। तो आपसे कोई पूछे कि आयोडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में करते हैं, एंटीसेप्टिक के रूप में करते हैं, चोट वगैरह लगी हो तो आपने देखा होगा कि आयोडीन का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? आयोडीन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, निम्नलिखित में से विशालतम स्तनधारी कौन सा है? पहला है हाथी, दूसरा व्हेल, तीसरा डायनासोर और चौथा है गैंडा। बताइए निम्नलिखित में से सबसे बड़ा सत स्तनधारी कौन सा है? सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा है? जल्दी से बताओ।
चलो तो ज्यादातर बच्चे सही आंसर दिए हैं कि जो विशालतम स्तनधारी है वो कौन सा है? ब्लू व्हेल। कौन सा है? Blue whale. सर जो मैमल्स होते हैं इनकी कोई विशेषता बताइए। चलो मैं आपको बता देता हूं एक जानकारी। जो एनिमल किंगडम है ना, एनिमल किंगडम, एनिमल किंगडम की अगर बात की जाए, एनिमल किंगडम, एनिमल किंगडम की अगर बात की जाए, लिख देता हूं आपको थोड़ा सा दिमाग में आइडिया आ जाएगा। एनिमल किंगडम, जंतु जगत की अगर बात की जाए, जंतु जगत की अगर बात की जाए तो इन्हें हमने दो वर्ग में विभाजित किया। एक तो सर किया वर्टिब्रेट्स में, वर्टिब्रेट्स में, और दूसरा किया इनवर्टिब्रेट्स में। हिंदी में भी लिखूंगा मैं आपका, इंग्लिश में भी लिखूंगा। इनवर्टिब्रेट्स में सर वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं? तो वर्टिब्रेट्स का मतलब होता है कशेरुकी, कशेरुकी। और इनवर्टिब्रेट्स का मतलब क्या होता है? अकशेरुकी। क्या होता है? अकशेरुकी। भाई ये किंगडम था तो इन्हें हमने कितने एनिमल किंगडम के अगर बात की जाए, एनिमल किंगडम की में कितने फाइलम होते हैं? फाइलम का मतलब होता है संघ। तो कितने फाइलम में विभाजित किया? ग्यारह फाइलम। भाई आपके सजीव जो जीव थे वो कितने फाइलम में विभाजित किए? ग्यारह प्रकार के संघ में विभाजित किया। अब उन ग्यारह को हमने मेनली दो में तोड़ दिया, एक तो सब किंगडम बना दिया हमने वर्टिब्रेट्स और दूसरा इनवर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स में कितने फाइलम आते हैं? एक। और इनवर्टिब्रेट्स में कितने आते हैं? दस। अब इन जो आपके कशेरुकी थी ना, इनको कितने भागों में विभाजित कर दिया? सर पांच भागों में विभाजित कर दिया। अब की बार दिमाग में आ जाएगी सर को नाम लिखते ही। एक तो हमने सर मत्स्य श्रेणी बना दी, एक हमने क्या बना दी? उभयचर बना दिए, एक बना दिए उभयचर, एक बना दिए सर सरीसृप, रेप्टाइल्स, सरीसृप, सरीसृप बना दिए सर। एक हमने पक्षी बना दिए और एक क्या बना दिए हमने? मैमल्स, जो आपके मनुष्य थे या उनको काउंट कर दिया। किसमें काउंट कर दिया? मैमल्स में काउंट कर दिया, स्तनधारियों में काउंट कर दिया। मैमल्स की जगह आप मनुष्य की जगह स्तनधारी लिख लीजिए, स्तनधारी। अगर स्तनधारी की बात की जाए तो आपको सबसे पहले क्या याद रखना है कि जो पक्षी होते हैं ना, उसमें जो हार्ट होता है वो कितने चैम्बर्स का होता है? दो चैम्बर्स का होता है। उभयचर में कितना होता है? तीन चैम्बर का। सर्प में कितने चैम्बर्स का होता है? तीन चैम्बर का।
पक्षियों में कितने चैम्बर्स होते हैं? चार। और स्तनधारियों में कितने होते हैं? आपके चार होते हैं। कितने होते हैं? चार होते हैं। अब आपने ब्लू व्हेल को क्यों कहा मैमल्स? क्योंकि इसका जो हार्ट होता है ना, वो कितने चैम्बर्स का होता है? चार चैम्बर्स का होता है। और इसीलिए हमने इसे क्या किया, सबसे ज्यादा में काउंट किया। चलो सर समझ में आ गई ये सारी की सारी बात। एक बार ये बताओ वॉइस प्रॉब्लम किस किस बच्चे को है? एक बार कमेंट करो जल्दी से कि वॉइस प्रॉब्लम किसे है, जल्दी से बताइए शाबाश, वॉइस प्रॉब्लम है या नहीं। तब तक मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूं आपसे, देख आपको ये सारी बातें नोट करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, कौन सा भाग हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है? कौन सा भाग हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है? पहला ऑप्शन है रदनक, दूसरा अगर चवर्णक, तीसरा दूसरा कृंतक और चौथा चवर्णक। देखो शाबाश, क्या आंसर आएगा? ज्यादातर बच्चे सही आंसर दे रहे हैं कि जो हाथी के गजदंत, आपने एक बात सुनी होगी कि हाथी के दांत खाने के ओर होते हैं, दिखाने के ओर होते हैं, तो गजदंत के रूप में कौन बदलते हैं? तो याद रखना रदनक, ऑप्शन ए क्या रहेगा सही। जो कैनाइन होते हैं ना, वो हाथी के गजदंत के रूप में बदलते हैं, गजदंत के रूप में बदलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? सर कैंसर के उपचार के लिए कौन सी उत्कृष्ट गैस का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से बताइए, कैंसर के उपचार के लिए उत्कृष्ट गैस कौन सी है? जिसका गलत हो सही हो उसको मोरल डाउन करने की आवश्यकता नहीं, चीजों को एनालाइज करना है आपको। गलत सही यहां पे ही तो देखेंगे, एग्जाम में गलत मत करना, बस आपको एग्जाम में गलत नहीं करना। बाकी यहां मेरे सामने कितने क्वेश्चन गलत कर लो, मैं आपको सिखाने के लिए ही तो आया हूं। तो कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त गैस कौन सी होती है? हीलियम, आर्गन, क्रिप्टोन, रेडोन। कौन सी होती है? रेडोन होती है। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि study about cancer, study about cancer, cancer का जो अध्ययन होता है उसे क्या कहते हैं? तो याद रखना कैंसर का जो अध्ययन होता है ना उसे क्या कहते हैं? कैंसर का जो अध्ययन होता है उसे कहा जाता है आपका, याद रखना, ओंकोलॉजी। कैंसर का अध्ययन होता है उसे क्या कहा जाता है? ओंकोलॉजी कहा जाता है। पक्की बात है सर, याद रह जाएगा, ओंकोलॉजी कहा जाता है। दूसरा सर, ये कैंसर होती किसके कारण है? तो याद रखना अनियंत्रित, अनियंत्रित कोशिका विभाजन के कारण, अनियंत्रित कोशिका विभाजन से ही क्या होती है? कैंसर होती है। अनियंत्रित कोशिका विभाजन से ही क्या होती है? कैंसर होती है। चलो सर दोनों बात हमें याद हो गई। तीसरी बात बताओ, अगर कैंसर का आपको पता लगाना है, कैंसर का जांच के लिए, कैंसर की जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? तो याद रखना बायोप्सी टेस्ट किया जाता है। कौन सा टेस्ट किया जाता है? बायोप्सी टेस्ट किया जाता है। चलो सर ये भी आपने गजब बात बता दी। चौथा, कैंसर के उपचार के लिए, कैंसर के उपचार के लिए हम क्या करते हैं? रेडियोथेरेपी का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? रेडियोथेरेपी का प्रयोग करते हैं। सर हम कीमोथेरेपी, कीमोथेरेपी का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? कीमोथेरेपी का प्रयोग करते हैं। और भी बहुत थेरेपी हैं जिनका प्रयोग किया जाता है। सर कैंसर के उपचार में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? रेडोन का प्रयोग किया जाता है। सर ये रेडोन कैसी गैस है? सर ये निष्क्रिय गैस है। कैसी गैस है? निष्क्रिय गैस है। चलो सर ये बात भी पता चल गई। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कैंसर के उपचार के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? कोबाल्ट 60 का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? कोबाल्ट के आइसोटोप या समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है। कोबाल्ट के आइसोटोप या समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है। कोबाल्ट के समस्थानिक या आइसोटोप का प्रयोग किया जाता है। चलो सर और बताओ बात कैंसर से संबंधित, तब याद रहेंगे। याद रखना कि जब आपको ब्लड कैंसर होता है तो याद रखना ब्लड कैंसर के समय, ब्लड कैंसर के समय, ब्लड कैंसर के समय, ब्लड कैंसर के समय हमारी कोशिका में, हमारी कोशिका में या रक्त में लिख लीजिए, कोशिका मत लिखो। ब्लड कैंसर के समय हमारे रक्त में, हमारे रक्त में, हमारे रक्त में डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ जाती है। डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ जाती है, संख्या बढ़ जाती है। या आप ये भी कह सकते हो कि डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ने के कारण आपके क्या होता है? ब्लड कैंसर होता है। भाई ब्लड कैंसर जो होता है ना वो डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ने के कारण होता है। या छोटी लाइन में लिखना चाहो तो लिख लीजिए, जो ब्लड कैंसर होता है ना वो डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ जाती है तब होता है, ये बात लिख लीजिए। तो ये सारी की सारी बातें आपको नोट करनी है कि ब्लड कैंसर से संबंधित है। नेक्स्ट देखो, बीटी बीज का संबंध किससे है? बीटी बीज का संबंध किससे है? पहला है चावल से, दूसरा गेहूं से, तीसरा कपास से और चौथा तिलहन से।
ब्लड कैंसर किसी को भी हो सकता है। अगर डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ना को क्या कहा जाता है तो याद रखना ल्यूकीमिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ल्यूकीमिया। जब आपके शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ जाती है तो ल्यूकीमिया, उसी ल्यूकीमिया बीमारी को आमतौर पे ब्लड कैंसर कहा जाता है। तो बीटी बीज का संबंध है, पहला है चावल से, गेहूं से, कपास से और तिलहन से। तो बीटी बीज का संबंध किससे है? कपास से। किससे है? कपास से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धनिया में उपयोगी अंश होते हैं, पहला मूल और पत्ते, दूसरा पत्ते और पुष्प, तीसरा पत्ते और सूखे फल, और चौथा है पुष्प और सूखे फल। जल्दी से बताइए क्या सही आंसर रहेगा। ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि आमतौर पे जो हम घर पे धनिया यूज करते हैं ना, उसमें कौन सा आपका उपयोगी अंश होता है। बताओ शाबाश, आपको ये क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। चलो सर, जो धनिया होता है ना, उसमें जो पत्ते होते हैं और जो उसके सूखे फल होते हैं ना, वो काम के होते हैं। भाई पत्तियों का प्रयोग तो हम सब्जी में जो भी चीजें हम बनाते हैं उसमें ऊपर उसके स्वाद को बनाने के लिए यूज किया जाता है, और फिर जो धनिया होते हैं उसके जो फल होते हैं उसको बाद में हम सब्जी में यूज करते हैं। तो ऑप्शन सी क्या रहेगा आपका, सही रहेगा। देखा होगा आपने वो नाना पाटेकर की एक फिल्म है जिसमें वो धनिया को कहता है कि छोटे दिमाग पर मत मार। तो नाना पाटेकर की एक्टिंग को आपने देखा होगा, तो वो जो धनिया होता है वो उस फिल्म में उसका नाम है, लेकिन आपको अपने वाले धनिया की बात करनी है। नेक्स्ट, किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं भाई? किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? पहला है आंवला, दूसरा आम, तीसरा नीम और चौथा है तुलसी। बताओ, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। सोनाक्षी कह रही हैं कि रिकॉर्डेड क्लास है क्या? अरे इतना मुस्कुराता हुआ चेहरा, इतनी स्माइल कर रहा और आपको रिकॉर्डिंग क्लास लग रही है, कमाल है। कैसे आपको यकीन दिलाया जाए कि हम आपके सामने लाइव हैं। मैं टाइम बता देता हूं कि तीन बजकर चवालीस मिनट हुई हैं। अब जल्दी से बताइए। अरे सही, ज्यादातर बच्चे सही आंसर दे हैं कि किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं, तो याद रखना तुलसी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तुलसी को कहा जाता है। आपने देखा होगा आपको घर पे जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, मम्मी कहेगी बेटा एक बार तुरंत तुलसी की दो पत्तियां लेके आओ, चाय बना देती हूं, आप चाय पी के सो जाओ, आप सुबह तक सही हो जाएंगे। तो याद रखो जो आपकी तुलसी होती है ना, उसे क्या कहा जाता है? भारतीय शाकीय भारतीय डॉक्टर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शाकीय भारतीय डॉक्टर कहा जाता है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि औषधियों का राजा, औषधियों का राजा किसे कहा जाता है? बताओ शाबाश, मैं आज आपसे बहुत सी चीजें पूछने वाला हूं। औषधियों का राजा किसे कहा जाता है, जल्दी से बताइए। औषधियों का राजा किसे कहा जाता है? एक और भाई साहब आए हैं, वो कह रहे हैं सर रिकॉर्डिंग क्लास नहीं है। औषधियों का राजा किसे कह, बताओ। औषधियों का, बिल्कुल सही, औषधियों का राजा किसे कहा जाता है? एलोवेरा को कहा जाता है, एलोवेरा। औषधियों का जो राजा होता है उसे, औषधियों का जो राजा होता है उसे क्या कहा जाता है या उसका क्या नाम है? एलोवेरा। क्या नाम है? एलोवेरा। औषधियों का जो राजा होता है या औषधियों का राजा किसे कहा जाता है? एलोवेरा को कहा जाता है। चलो और बताओ मुझे, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मेथी के जो बीज होते हैं ना, वो किस रोग के उपचार के लिए सहायक होते हैं? बताओ। आज आपसे पूछ लेता हूं सारी की सारी बातें जो घर पे यूज की जाती हैं। मेथी के बीज, मैं देखना चाहता हूं कि आप कितना बुजुर्गों के पास बैठते हैं, जो बुजुर्ग लोग होते हैं, ओल्ड एज जो पर्सन होते हैं, उनके साथ कितना बैठते हैं। आप अपने दादा दादी के साथ, मम्मा या पापा के साथ कितना समय व्यतीत करते हैं, या सारी की सारी दुनिया आपने गूगल इंस्टाग्राम को मान लिया, इसी बात को मैं देखना चाहता हूं। मेथी के बीज, मेथी के बीज किसके प्रयोग के लिए यूज किए जाते हैं, किस बीमारी के उपचार के लिए किए जाते हैं, बताओ। तो जो मेथी के बीज होते हैं ना, ये मधुमेह रोग के उपचार के लिए प्रयोग किए जाते हैं, मधुमेह रोग के उपचार के लिए प्रयोग किए जाते हैं। कॉपी में नोट करनी है सारी की सारी बात, मधुमेह रोग के उपचार के लिए प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट बताइए, आपसे कोई पूछे कि सर्पगंध जो होता है, सर्पगंध जो होता है ये किसके उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है? सर्पगंध का प्रयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है? बहुत कॉमन सेंस की बात है, आपको ये पता भी होनी चाहिए। सर्पगंध बिल्कुल सही है कि मेथी के जो बीज होते हैं ना, पेट में जब गैस बनती है तो उसमें भी काम आता है, बिल्कुल सही है। मधुमेह रोग, बाव या बादी जो होती है ना, बादी जो होती है पेट में आपको दिक्कत हो जाती है तो उसमें आपका, लेकिन मधुमेह के रोगी इसको भिगोकर सुबह खाते हैं। नेक्स्ट है सर्पगंध किसके लिए प्रयोग किए जाते हैं? तो जो सर्पगंध होता है उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो याद रखना रक्तचाप, ब्लड प्रेशर, रक्तचाप के उपचार के लिए। कुछ कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके ब्लड प्रेशर या तो हाई रहता है या लो रहता है, तो उनके उपचार के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सर्पगंध का प्रयोग किया जाता है। और आपको ताजुब होगा ये बात जानकर, ये केवल भारत में पाया जाता है। कहां पर पाया जाता है? भारत में पाया जाता है। कहां पर पाया जाता है? भारत में पाया जाता है। आपने एक नाम सुना होगा, सर मुंह में पानी आ गया इसका जैसे ही नाम लिखा, जामुन नाम सुना होगा। तो जामुन को जैसे ही सुना कुछ बच्चों के मुंह में पानी आ गया, ऐसे होते हैं, मजा आता है खाते वक्त। तो जो जामुन होता है इसका प्रयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है? बताऊं, जामुन का प्रयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है? देखो जामुन की अगर बात की जाए तो याद रखना पके जामुन से, पके हुए जामुन से सिरका बनाया जाता है, पके हुए जामुन से सिरका बनाया जाता है। और दूसरी बात याद रखना, ये पाचन क्रिया में सहायक होता है भाई, पाचन क्रिया में सहायक होता है, पाचन क्रिया में सहायक होता है। और तीसरा, इसका प्रयोग आपसे कोई पूछे तो इसका प्रयोग क्या होता है, इसके जो बीजों का पाउडर होता है ना, लिख लीजिए, बीजों का पाउडर, बीजों का पाउडर बनाकर उसको मधुमेह रोगी यूज करते हैं, मधुमेह रोगी यूज करते हैं। एक लास्ट और बता दीजिए मुझे कि बबूल का जो पेड़ होता है, बबूल की जो पेड़ की पत्तियां होती हैं उनका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बबूल का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बबूल का प्रयोग किसके लिए किया जाता है बताओ शाबाश। बबूल का जो होता है इसका प्रयोग किया जाता है आंख में जब फुंसी हो जाती है ना, आंख में फुंसी के इलाज के लिए, फुंसी के इलाज के लिए, फुंसी के इलाज के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? बबूल की पत्तियों के रस का प्रयोग किया जाता है। तो बबूल की पत्तियों का रस निकालकर आंख के अंदर जब फुंसी हो जाती है तो उसके इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानव रुधिर का पीएच मान कितना है? मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? जल्दी से बताइए कि मानव रुधिर का पीएच मान कितना है।
तो मानव रुधिर के पीएच मान की बात की जाए तो सर मानव के रुधिर का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। कितना होता है? 7.4 होता है। जो ह्यूमन ब्लड है, मानव के रक्त की अगर बात की जाए तो ह्यूमन का जो ब्लड है उसकी पीएच वैल्यू कितनी है? 7.4। इसका मतलब जो मानव का रक्त है वो क्या है? थोड़ा क्षारीय। क्या है? थोड़ा क्षारीय। और ऐसे क्षार जो पानी के अंदर घुल जाएं उन्हें क्या कहा जाता है? एल्कलाइन कहा जाता है। तो आपकी जो किताब में लिखा मिलेगा ना वो मिला, मिलेगा कि जो ब्लड होता है वो आपका एल्कलाइन नेचर का होता है, आपका क्षारीय नेचर का होता है। 7.4। चलो ये बात बता दीजिए कि मनुष्य के अंदर कितना ब्लड होता है, तो याद रखना 5 से 6 लीटर ब्लड होता है। कितना होता है? 5 से 6 लीटर ब्लड होता है। अडल्ट मनुष्य की अगर बात की जाए तो 5 से 6 लीटर ब्लड होता है। महिलाओं में, महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा, महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा, पुरुषों की अपेक्षा आधा लीटर ब्लड कम होता है। आधा लीटर ब्लड क्या होता है? कम होता है। हमारी टोटल बॉडी के वेट का 7% बाहर किसका होता है? ब्लड का होता है। आपकी बॉडी का अगर आपके अंदर 70 किलो वजन है तो आपकी बॉडी का जो 7% बाहर है, लगभग 5 केजी जो वजन है वो किसका होगा? ब्लड का होगा। किसका होगा? ब्लड का होगा। तो याद रखना महिलाओं में पांच से, महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा आधा लीटर ब्लड कम होता है और एक टोटल बॉडी वेट का कितना होता है? 7% होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी है? शरीर में सबसे, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो देखो आपको एक ही बात में सारी बात समझ में आ जाएंगे। आपसे कोई पूछे कि ग्रंथि आपकी तीन प्रकार की होती हैं, एक होती है आपकी एंडोक्राइन, एक एक्सोक्राइन और तीसरी कौन सी होती है? Mixed gland. तो आपसे क्वेश्चन क्या-क्या पूछ सकते हैं, या तो पूछ सकता है लार्जेस्ट या स्मॉलेस्ट। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सी है, अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है। एंडो का मतलब होता है अंतःस्रावी। और आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लार्जेस्ट एक्सोक्राइन कौन सी है, एक्सो का मतलब होता है बहिस्रावी। स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन पूछ ले या फिर आपसे लार्जेस्ट एंडोक्राइन एक्सोक्राइन पूछ ले, कौन सा ही क्वेश्चन पूछे। देखो अगर लार्जेस्ट एंडोक्राइन पूछता है ना तो आपको एक ही नाम याद रखना है, थायराइड। किसका नाम याद रखना है? थायराइड ग्लैंड का।
जो आउटू ग्रंथि होती है ना वो आपकी सबसे बड़ी होती है। एक्सोक्राइन में सबसे बड़ी पूछी जाए ना तो कौन सी होती है? लीवर होती है। कौन सी होती है? लीवर। एंडोक्राइन में सबसे छोटी पूछी जाए ना तो पीनियल बॉडी ग्लैंड होती है। Pineal body gland, pineal body gland. लेकिन याद रखना ये पेपर में नहीं मिलेगी। आपसे कहेगा सेकंड स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सी होती है, तो याद रखना पिट्यूटरी। कौन सी होती है? पिट्यूटरी ग्लैंड होती है। और सबसे छोटी बहिस्रावी पूछ ली जाए ना तो लैक्रिमल ग्लैंड होती है। आंखों की जो अश्रु ग्रंथि होती है ना वो सबसे छोटी होती है। कॉपी में नोट कर लेना सारी की सारी बातें, चारों की चारों बातें नोट कर लेना। बड़ी कौन सी होती है, छोटी कौन सी होती है, सेकंड स्मॉलेस्ट कौन सी होती है और आपकी ये ग्रंथि कौन सी होती है। नेक्स्ट, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर कितना है? मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर कितना होता है? पहली बात तो याद रखना कोलेस्ट्रॉल तीन प्रकार का होता है। एक एचडीएल होता है, एक वीएलडीएल होता है, एक एलडीएल होता है। तो सबसे अच्छी जो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा मानी जाती है ना वो एचडीएल मानी जाती है। कौन सी मानी जाती है? एचडीएल मानी जाती है। रूहू सिंह, आपका भी जवाब दिया जाएगा, लेकिन आपको थोड़ी सी देर में इस बात का जवाब दिया जाएगा। तो आपको बता दी, बता देता हूं कि मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कितनी होती है? 120 से 200 मिलीग्राम होती है। कितनी होती है? 120 से 200 मिलीग्राम होती है। याद रखना आपका डी ऑप्शन क्या रहेगा? आपका सही रहेगा। ऑप्शन डी क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन नियत तापी प्राणी है? इनमें से कौन सा आपका नियत तापी प्राणी है? पहला उभयचर, दूसरा सरीसृप, तीसरा पक्षी और चौथा स्तनी। बताइए शाबाश, नियत तापी प्राणी कौन सा है? इनमें से कौन सा आपका नियत तापी प्राणी है? पहला उभयचर, दूसरा आपका सरीसृप, तीसरा पक्षी और चौथा स्तनी।
बताइए शाबाश, क्या सही आंसर आएगा? देखो आपसे पूछे कि which of the following are endothermic animal, तो दोनों ही आपके पक्षियों की अगर बात की जाए तो पक्षी क्या होते हैं? नियत तापी प्राणी होते हैं। क्या होते हैं? नियत तापी प्राणी होते हैं, शरीर का तापमान समान रहता है। या फिर जो आपकी यहां पर मनुष्य लिख देता ना तो भी ऑप्शन क्या आता आपका? सही आता। तो ऑप्शन सी क्या रहेगा? सही रहेगा। आहार श्रृंखला में पादपों द्वारा प्रयुक्त सौर ऊर्जा होती है केवल। भाई आपको पता है कि जो पेड़ पौधे होते हैं ये सूर्य के प्रकाश का प्रयोग करके क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं, जिसके तहत ये अपना भोजन बनाते हैं और अपना भोजन खुद बनाने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? ऑटोट्रोप्स कहा जाता है, स्वपोषी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वपोषी कहा जाता है। तो ये सूर्य की कितनी एनर्जी का प्रयोग करते हैं? एक परसेंट एनर्जी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन सा है? पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन सा है? पहला है ईमू, दूसरा शुतुरमुर्ग, तीसरा एल्ब्रो एल्बोट्रोस और चौथा है साइबेरिया सारस। तो याद रखना सबसे बड़ा जीवित जो पक्षी है वो कौन सा है? शुतुरमुर्ग। कौन सा है? शुतुरमुर्ग। मैंने बताया था इससे संबंधित आपको दो तीन बातें बताई थी कि पक्षी ऐसा पक्षी होता है जो उड़ नहीं सकता, उड़ नहीं सकता, लेकिन पक्षियों की एक क्वालिटी, क्वालिटी होती है, पक्षी है क्या होनी चाहिए? उड़ने चाहिए, लेकिन ये पक्षी उड़ नहीं पाता अपने भारी शरीर होने के कारण। ये पक्षी क्या नहीं कर पाता? उड़ नहीं पाता, लेकिन ये दौड़ सकता है, दौड़ सकता है ये पक्षी, और सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी है, सबसे तेज दौड़ सकता है। तो याद रखना सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। इसकी जो आंखों का साइज होता है ना वो उसके दिमाग से कहीं अधिक बड़ा होता है। इसकी आंखों का जो साइज होता है ना वो उसके दिमाग से कहीं अधिक बड़ा होता है। विश्व की सबसे बड़ी कोशिका पूछी जाए ना शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। नेक्स्ट देखो, विटामिन डी की कमी से होने वाले रोग रिकेट्स में शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो आपको पता है चाहे विटामिन डी की बात की जाए या कैल्शियम की बात की जाए तो विटामिन डी और कैल्शियम के कारण आपकी हड्डियों से संबंधित समस्या होती है। किससे संबंधित होती है? हड्डियों से संबंधित समस्या होती है। और हड्डियों से संबंधित बीमारी को क्या कहा जाता है? ऑर्थोलॉजी कहा जाता है। भाई आपकी हड्डियों के अंदर अगर कोई बीमारी हो जाती है तो याद रखना उस बीमारी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑर्थोलॉजी कहा जाता है। लेकिन स्टडी अबाउट बोन, केवल हड्डियों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? तो याद रखना ओस्टियोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? ओस्टियोलॉजी कहलाता है। तो आपसे कोई पूछे कि विटामिन डी के कारण बच्चों में ये बीमारी किसमें होती है? तो याद रखना बच्चों के अंदर होती है। रिकेट्स जो बीमारी होती है ना, वो बच्चों के अंदर होती है और विटामिन डी की कमी के कारण बड़ों के अंदर ओस्टियोमलेशिया बीमारी हो जाती है। कौन सी बीमारी हो जाती है? ओस्टियोमलेशिया। ओस्टियोमलेशिया बीमारी हो जाती है। लेकिन ये बीमारी किसमें होती है? अडल्ट में होती है, वयस्क में होती है। किसकी कमी के कारण होती है? विटामिन डी की कमी के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पुष्प की सुखाई पुष्प की सुखाई गई कलियों का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। किस पुष्प की सुखाई गई कलियों का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है? मासले लिख दिया, कोई बात नहीं, मसाले के रूप में किया जाता है। बताओ शाबाश, कौन सा ऐसा पुष्प है जिसकी कलियों का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है? तो लौंग। कौन सा है? लौंग। ऑप्शन सी क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट, जन्म के बाद मानव शरीर के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? आपको पता है कि मिनिमम रीजनरेशन की पावर, जब दिमाग पर हमारे एक बार चोट लग जाती है तो ये दोबारा से आपका रीजनरेट नहीं होता। सबसे सबसे कम कोशिका विभाजन किस सेल में होता है? तो मिनिमम रीजनरेशन की पावर किसके पास होती है? तो याद रखना न्यूरॉन के पास होती है। और न्यूरॉन किसमें होते हैं? ब्रेन में। तो आपकी जो मस्तिष्क की जो कोशिकाएँ होती हैं उनके साथ या तंत्रिका जो कोशिका होती है उनके पास मिनिमम रीजनरेशन की पावर होती है। ऑप्शन बी क्या रहेगा? सही रहेगा। ऑप्शन बी क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग किसकी पहचान के लिए किया जाता है? भाई डीएनए का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? पहला है माता पिता, दूसरा बलात्कारी, तीसरा चोर या चौथा उपयुक्त सभी। भाई आपको पता है डीएनए का प्रयोग पहचान के लिए किया जाता है। भाई डीएनए जेनेटिक्स मटेरियल है। कभी कभार किसी बच्चे को अपने माता पिता पर शक होता है या किसी माता पिता को अपने बच्चे पर शक होता है। भाई पिता को तो होगा लेकिन माता को शक नहीं होगा। तो जो आपका पिता होता है उसे अगर बच्चे पर शक होता है कि मेरा बच्चा है या नहीं, तो उसके लिए किसका टेस्ट किया जाता है? डीएनए टेस्ट किया जाता है। तो उपयुक्त सभी के टेस्ट के लिए आपका किसका प्रयोग किया जाता है? तो याद रखना डीएनए का प्रयोग किया जाता है, चाहे माता पिता हो, चाहे बलात्कारी हो, चोर हो या सभी, इन सभी के टेस्ट, इन सभी की पहचानने के लिए आपका प्रयोग किया जाता है डीएनए का। पता है डीएनए आपका जेनेटिक्स मटेरियल होता है, कुछ कुछ जीवों में आरएनए भी जेनेटिक्स मटेरियल होता है, और डीएनए की सबसे छोटी यूनिट जीन होती है, और जीन का आविष्कार आपका जॉनसन ने किया था, और फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है? जॉन ग्रेगोरी मेंडल को कहा जाता है।
तो आज की क्लास आपकी यहीं तक थी। आपको जानकारी दे देता हूं, RPF Constable के लिए हमने टारगेट बैच स्टार्ट किया है, एएलपी और टेक्नीशियन के लिए पायलट बैच है, सीजीएल सीएचएसएल के लिए संकल्प बैच है, आर्मी अग्निवीर के लिए स्पेशल बैच है। तो जो भी बच्चा जिस एग्जाम की तैयारी कर रहा है उस बैच में एनरोल करे, अपनी तैयारी को बेहतर करे। मैथ और रीजनिंग की रोजाना रात आठ बजे लाइव क्लास चलती है अजय सर की, एकदम बेसिक से हमारे अपने SSC maker यूट्यूब चैनल पर। तो जिस बच्चे को मैथ रीजनिंग से डर लगता है वो उस SSC maker की जो रोजाना रात आठ बजे क्लास चलती है इसमें आपका हाजिर हो या इस क्लास से जुड़े, ताकि उसका मैथ का जो फोबिया है, रीजनिंग का जो फोबिया है वो उसका दूर हो। ये हमारे कुछ लिंक दिए गए हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। हमारी SSC maker की जो ऐप है उसका लिंक है, ये आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल तो आपको ज्वाइन करना ही है, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, और लास्ट काम तो आपका अपना प्यारा सा चैनल है SSC maker, उसका यूट्यूब लिंक दिया गया है जिसपे आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। तो आज का आपकी क्लास यहीं तक थी। अब बता दीजिए, आपके पास एक मिनट का समय है, कुछ बच्चों के डाउट थे तो मैं आपके एक मिनट का डाउट ले लेता हूं। जो भी किसी बच्चे को अगर कोई समस्या है तो बता दीजिए, बताइए। शाबाश। साइंस का कभी फोबिया नहीं होता, साइंस से प्यार होता है, साइंस का फोबिया नहीं होता मेरे भाई, क्योंकि आपको पता है कि जिंदगी जो होती है ना वो साइंस की तरह होती है। भाई जो आप जिंदगी होती है वो किसकी तरह होती है? साइंस की तरह होती है। जितना एक्सपेरिमेंट करोगे उतना बेहतर रिजल्ट देगी। तो साइंस को तो हम कैसे माने? जादू है साइंस, नशा है साइंस, जिंदगी जीने का सलीका है साइंस। रिजवाना, आपको भी एक डाउट था, बोलिए जल्दी से। दुर्वेश यादव कह रहे हैं कि सर आप साइंस शायरी सुनाने के लिए बोल रहे थे, तो सुन लीजिए। पुरखों की जायदाद, पुरखों की जायदाद कभी शोहरत नहीं देती, हमको जो मिला है वो विरासत नहीं देती। जवाब दे भी सकते हैं हम तुम्हारी बदतमीजियों का, लेकिन तहजीब मेरे घर की इसकी इजाजत नहीं देती।
कुछ बच्चे नाराज थे, एक दिन मैंने बोल दिया था कि ब्लॉक कर दिया है, लेकिन आपको बता देता हूँ, ये सनसनीखेज खुलासा करता हूँ मैं आपके सामने कि मैं किसी बच्चे को ब्लॉक नहीं करता। ये तो केवल आपको एक बार डराने के लिए, धमकाने के लिए, ताकि आप पढ़ने लग जाएं, इसलिए मैंने बो, मैं बोलता हूं कि तुरंत जो हमारे टेक्निकल सदस्य हैं मुलान सर, कि इनको ब्लॉक कर दिया जाए। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। वीडियो कैसी लगी आप सभी को लाइक करना है। Thank you so much.